नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज का हमारा जो प्रैक्टिस सेट है उनचासवें नंबर का, चलिए इसको जल्दी से कंप्लीट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि आज का हमारा जो प्रैक्टिस सेट है इसमें हमने कौन-कौन से महत्वपूर्ण तीस प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं। पहला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा आज का है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सबसे ज़्यादा बेरोजगारों को रोजगार दिलवाया था? तो इसमें से कौन सा सुल्तान था जिसने बेरोजगारों को रोजगार दिलवाया था? तो यह सुल्तान था फिरोज शाह तुगलक, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, फिरोज शाह तुगलक। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान के दरबार में जो है सबसे ज्यादा गुलाम थे? तो यह सुल्तान था फिरोज शाह तुगलक। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही, फिरोज तुगलक के सुल्तान लगभग डेढ़ लाख से भी ऊपर, आप यहाँ देखिए लगभग डेढ़ लाख से भी ऊपर गुलाम थे इसके दरबार में फिरोज तुगलक के, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, तैमूर लंग के आक्रमण के समय जो है भारत में किस वंश का राज स्थापित हुआ? आपको बताना है कि तैमूर लंग के आक्रमण के समय जो है जो है किस वंश का जो है राज स्थापित हुआ था भारत में। तो यह राज स्थापित हुआ था किसका? तो लोदी वंश का, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, लोदी वंश। अगला प्रश्न हमारा है, दक्षिण भारत के मंदिरों के आकर्षक जो द्वार होते थे वे क्या कहलाते थे? तो दक्षिण भारत के मंदिरों के जो आकर्षक द्वार होते थे वे कहलाते थे गोपुरम, यानी कि ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है, गोपुरम। दक्षिण भारत के मंदिरों के जो आकर्षक द्वार होते थे, जो, जो मतलब मेन गेट होता था, उनको हम कहते थे गोपुरम। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, हर्षचरित नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो हर्षचरित नामक जो पुस्तक लिखी गई है बाण भट्ट के द्वारा, तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, बाण भट्ट। अगला प्रश्न हमारा है, पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है? तो यह जो फेमस पुस्तक है पृथ्वीराज रासो, यह लिखी गई है किसके द्वारा? तो चंद्र बलदाई के द्वारा, यानी कि ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही, चंद्र बलदाई के द्वारा जो है यह फेमस बुक लिखी गई है पृथ्वीराज रासो। अगला प्रश्न हमारा है, बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र कौन सा है? तो बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र है रांची, यानी कि ऑप्शन इसका बी बिल्कुल सही है, रांची जो है यह बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र है। अगला प्रश्न हमारा है, और अफगानिस्तान के प्रति आक्रामक नीति किस वायसराय के द्वारा अपनाई गई थी? तो लॉर्ड लिटन था यह वायसराय उस समय जिसने जो है अफगानिस्तान के प्रति जो है आक्रामक नीति अपनाई थी। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा लॉर्ड लिटन। अगला प्रश्न हमारा है, 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसके द्वारा रद्द किया गया था? तो यह जो वर्नाकुलर प्रेस प्रेस एक्ट आप याद रखें, देसी जो भाषाओं के अखबार छपते थे उन, उन पर जो है रोक लगाने के लिए जो है उन पर प्रतिबंध लगाने के लिए जो है इस एक्ट को लाया गया था लॉर्ड लिटन के द्वारा। आप याद देखिएगा, यह जो एक्ट था वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, यह देसी भाषाओं के अखबारों पर प्रतिबंध लगाने के लिए लाया गया था एक्ट लॉर्ड लिटन के द्वारा। परंतु इस एक्ट को रद्द किसने किया था? तो इस एक्ट को रद्द किया था लॉर्ड रिपन ने। तो इसे आप याद देखिएगा, लॉर्ड लीटन के द्वारा तो यह एक्ट लागू किया गया था। आप याद देखिएगा जो लॉर्ड लीटन था इसके द्वारा यह एक्ट लागू किया गया था, परंतु इस एक्ट को रद्द किया था लॉर्ड रिपन ने। तो दोनों आपको याद रखना है किसने लागू किया था और किसने रद्द किया था। अगला प्रश्न हमारा है, अस्थायी बंदोबस्त जो कि सत्रह सौ तिरानवे में किया गया था, किसके साथ किया गया आपको बताना है। तो अस्थायी बंदोबस्त किया गया था जमींदारों के साथ तथा किस गवर्नर जनरल के समय किया गया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस। किसके समय? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय जो है अस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की गई थी सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में तथा यह जो अस्थायी बंदोबस्त था यह जमींदारों के साथ किया गया था। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? तो सर्वोच्च न्यायालय अनुच्छेद बत्तीस और उच्च न्यायालय अनुच्छेद दो सौ छब्बीस, ये दो आर्टिकल सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को पावर देते हैं कि ये मौलिक अधिकारों को लागू करें। तो आप इसे याद देखिएगा, फंडामेंटल राइट्स जो हमारे हैं, हमारे जो मौलिक अधिकार हैं उनको लागू करने की जो शक्ति है हमारे देश का जो उच्च न्यायालय, हमारे देश का जो सुप्रीम कोर्ट है उसको दी गई है और हमारे देश के जितने भी हाई कोर्ट हैं, उच्च न्यायालय उनको दी गई है। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? तो अनुच्छेद जो 19 है यह प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है, तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, अनुच्छेद 19। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित संवैधानिक उपचारों में से किसे पोस्टमार्टम भी कहा जाता है? तो उत्प्रेषण को जो है पोस्टमार्टम भी कहा जाता है, तो राइट आंसर आपका आ जाएगा उत्प्रेषण। अगला प्रश्न हमारा है, मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया है कौन से संविधान संशोधन के तहत? तो बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में, आप याद रखिएगा, बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में। इसी के तहत जो है आर्टिकल 51 ए के तहत जो है हमारे भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को रखा गया था। तो आप इसे याद देखिएगा। तथा मौलिक कर्तव्यों के लिए कौन सी समिति बनाई गई थी? स्वर्ण सिंह समिति। स्वर्ण सिंह समिति के रिकमेंडेशन पर ही जो है मौलिक कर्तव्यों को हमारे भारतीय संविधान में जगह मिली थी। अगला प्रश्न हमारा है, विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो यह साउथ अमेरिका में आपको मिलेगी, दक्षिण अमेरिका में मिलेगी एंडीज। यह विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला है। अगला प्रश्न हमारा है, कोकोज प्लेट किनके मध्य पाई जाती है? तो यह जो कोकोज प्लेट है यह मिलेगी मध्य अमेरिका प्रशांत प्लेट के मध्य, तो ऑप्शन इसका ए बिल्कुल से मध्य अमेरिका और प्रशांत प्लेट। अगला प्रश्न हमारा है, किलिमंजारो क्या है? तो यह जो किलिमंजारो है यह एक ज्वालामुखी पर्वत है, तो राइट आंसर आपका आ जाएगा ज्वालामुखी, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, जोहान्सबर्ग क्यों फेमस है? तो स्वर्ण खदान है, स्वर्ण खनन के लिए फेमस है जोहान्सबर्ग, तथा ये आपको मिलेगा साउथ अमेरिका में। कहाँ? तो साउथ, साउथ अफ्रीका यहाँ पे होगा, सॉरी। तो दक्षिण अफ्रीका का यह एक शहर है जोहान्सबर्ग, जो कि स्वर्ण यानी कि सोने के खनन के लिए फेमस है। अगला प्रश्न हमारा है, संसार की छत किसे कहा जाता है?
तो संसार की छत कहा जाता है पामीर के पठार का, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, पामीर। रेगुर किसका नाम है? तो काली मिट्टी यानी कि ब्लैक सॉइल को हम रेगुर के नाम से भी जानते हैं। तो राइट आंसर आपका आ जाएगा जो काली मिट्टी है उसको हम ब्लैक सॉइल मतलब जो काली मिट्टी उसको हम रेगुर के नाम से भी जानते हैं। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, सोडा वाटर की बोतल खोलने पर निकलने वाली गैस कौन सी है? सोडा वाटर की बोतल खोलने पर निकलने वाली गैस कौन सी है? तो कार्बन डाइऑक्साइड इसका राइट आंसर हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड। अगला प्रश्न हमारा है, वर्ष 1945 में नागासाकी जो कि जापान का एक शहर है में गिराए गए बमों में कौन सा विस्फोटक प्रयुक्त किया गया था? आपको पता होगा सन 1945 में हिरोशिमा और नागासाकी ये दो जापान के शहर थे जिन पे परमाणु बम गिराया गया था संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा। तो आपको बताना है कि जो परमाणु बम अमेरिका के द्वारा गिराया गया था 1945 में जापान के नागासाकी शहर में, उसमें किस विस्फोटक का उपयोग किया गया था? तो यह विस्फोटक था प्लूटोनियम, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, प्लूटोनियम। अगला प्रश्न हमारा है, एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किसमें मिलता है? <clears throat> तो प्राकृतिक तत्व में जो है एक ही प्रकार के परमाणु मिलते हैं, तो राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न हमारा है, सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? तो सबसे अधिक क्रियाशील धातु है सोडियम, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, सोडियम। अगला प्रश्न हमारा है, वनस्पति तेल से घी बनाने में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? तो वनस्पति तेल से घी, वनस्पति घी बनाने में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? तो हाइड्रोजन, यानी कि ऑप्शन इसका ए बिल्कुल सही है, हाइड्रोजन। अगला प्रश्न हमारा है, खाने का अम्ल किससे बनता है? तो खाने का जो अम्ल होता है बनता है मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही। जो खाने का अम्ल होता है यह मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से बनता है, तो ऑप्शन जो इसका बी है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में आया जो चक्रवात था अम्फान, इसका जो नामकरण था किस देश के द्वारा किया गया था? <coughs> तो अम्फान का जो नामकरण था यह किया गया था किसके द्वारा? तो थाईलैंड के द्वारा। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। जो अम्फान नामक चक्रवात आया था इसका जो नामकरण था यह किया गया था थाईलैंड के द्वारा। और एक निसर्ग चक्रवात आया था, निसर्ग चक्रवात का जो नामकरण था यह किया गया था किसके द्वारा? तो निसर्ग का नामकरण किया गया था बांग्लादेश के द्वारा। तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो यह प्रतिवर्ष 26 नवंबर के दिन मनाया जाता है राष्ट्रीय दुग्ध दिवस, तथा यह 26 नवंबर का को बर्थडे होता है डॉक्टर वर्गीस कुरियन का। भारत में दुग्ध क्रांति की जो जनक है वो माना जाता है डॉक्टर वर्गीस कुरियन, तथा इन्हीं का जो जन्म दिवस होता है यह मनाते हैं हम राष्ट्रीय दुग्ध दिवस के रूप में, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा भारत में 26 जनवरी को ही हमारा संविधान दिवस भी मनाया जाता है, तो इसे भी आपको याद रखना है। 26 जनवरी को ही हमारा संविधान दिवस भी मनाया जाता है और 26 जनवरी को ही राष्ट्रीय दुग्ध दिवस भी मनाया जाता है। तथा ये जो राष्ट्रीय दुग्ध दिवस है यह डॉक्टर वर्गीस कुरियन का जन्म दिवस होता है। अगला प्रश्न हमारा है, मुख्यमंत्री युवा योगा योग योजना किस राज्य की योजना है?
तो मुख्यमंत्री युवा योगा योग योजना जो है ये आपको मिलेगी त्रिपुरा राज्य सरकार की। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है, त्रिपुरा की यह योजना जिसका नाम है मुख्यमंत्री युवा योगा योग योजना। तो आप इसे याद देखिएगा। आज का लास्ट प्रश्न हमारा है, चैंपियंस पोर्टल की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? तो एमएसएमई यानी कि micro small and medium enterprises के द्वारा जो है एमएसएमई जो है इसी के लिए, मतलब micro small and medium enterprises के लिए जो है एमएसएमई पोर्टल, पोर्टल की शुरुआत की गई है। तो आप इसे याद देखिएगा, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। जो एम एम चैंपियंस पोर्टल है इसकी जो शुरुआत है यह की गई है एमएसएमई यानी कि जितने भी हमारे माइक्रो स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्रीज हैं, इंटरप्राइजेज हैं, उनके लिए जो है चैंपियंस पोर्टल को शुरू किया गया था हाल ही में। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों आज का हमारा जो प्रैक्टिस सेट था उसको हमने कंप्लीट कर लिया है। जल्दी मिलेंगे हम इसके अगले भाग में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.